Hello friends, welcome to my YouTube channel KL study. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर वर्ग दो चयन परीक्षा पर चर्चा करेंगे कि आप वर्ग दो जो मेंस एग्ज़ाम आपका अगस्त में होने वाला है उसकी तैयारी कैसे, किस बुक्स से और आपकी पूरी स्ट्रेटजी क्या होगी, सारी चीज़ें यहाँ पर हम देखेंगे। सबसे अच्छी बुक्स कौन सी होती हैं, आप कहाँ से जो आपके वस्तुनिष्ठ क्वेश्चंस होते हैं जिसे हम कहेंगे आपके वन लाइनर जो क्वेश्चन होते हैं, अधिक से अधिक मात्रा में आप कहाँ से लगा सकते हैं अपने सब्जेक्ट के, और कौन सी ऑथेंटिक बुक्स से आप ये क्वेश्चंस लगाएँ। इसके अलावा जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होते हैं तो आपको केवल mp के ही नहीं लगाने, बल्कि जो अदर स्टेट में भी एग्जाम्स होते हैं तो अपने सब्जेक्ट के वहाँ के भी आपको क्वेश्चन पेपर लगाने हैं। तो यहाँ पर सारी चर्चा आज के सेशन में हम करेंगे। इससे पहले आपको बता दें, यदि आप साइंस के विद्यार्थी हैं और varg 2 mains exam science की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़ सकते हैं। यहाँ पर हम पात्रता परीक्षा के बाद से ही आपको कंटिन्यू आपका जो पात्रता परीक्षा का syllabus है उसी के अकॉर्डिंग क्लासेस दे रहे थे। तो हमारे बायोलॉजी की क्लासेस चल रही थी, लगभग 50 से 55 क्लासेस हो गई हैं। वहाँ पर आप देख सकते हैं हर एक टॉपिक को हमने बहुत अच्छे से और डीप तरीके से पढ़ाया हुआ है, तो आप वो ज़रूर देख लें, ठीक है। तो देखिए यहाँ जो आपके सब्जेक्ट हैं जैसे सोशल साइंस हो गया, साइंस हो गया या हिंदी, इनमें बहुत ही कम वैकेंसीज हैं। तो आप इनकी किस तरीके से तैयारी करेंगे, क्योंकि इन विषय में जब पोस्ट कम होती हैं तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है और इनका cut off भी बहुत हाई होता है। और यहाँ पर पॉइंट, एक पॉइंट भी मैटर करता है, क्योंकि ये ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसमें पिछली बार भी आपने देखा होगा इनमें बहुत कम वैकेंसीज आई हुई थी और cut off आपने देखा होगा यदि, तो पॉइंट से बच्चे जो हैं एक एक दो दो पॉइंट से, तो नंबर तो दूर की बात होती है, ठीक है। तो आपको तैयारी भी थोड़ी सी अलग तरीके से करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए सबसे ज़्यादा जो कंपटीशन रहने वाला है वो आपकी साइंस में ही रहेगा, क्योंकि इसके बहुत कम पद हैं। आपने देखा होगा लगभग 65 इसके पद हो पद हैं। तो ये भी केवल एक कैटेगरी के लिए नहीं, सभी के लिए बट जाएंगे। इसी में आपकी गेस्ट टीचर आ जाएंगे, एक्स सर्विसमैन। तो यहाँ पर बहुत ही कम पद हैं, लेकिन आपको डीमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं होना है। मेहनत आपको करनी है, फल ज़रूर मिलता है, ठीक है। अब ये मेहनत कैसे करनी है यही डिपेंड रहता है, क्योंकि बच्चे पढ़ते तो दिन दिन रात रात भर हैं, लेकिन उनको सही तरीका पता नहीं होता है कि किस तरीके से किस मैटर को उनको कवर करना है, कौन सी ऑथेंटिक बुक्स होती हैं। तो यहाँ पर हम कुछ बुक्स के आपको जो है स्क्रीनशॉट भी दिखा देंगे कि आपको कौन सी बुक परचेस करनी है और किस बुक से आपको जो क्वेश्चन है वो लगाने हैं, क्योंकि आपको यहाँ पर मैटर करेगा ऑथेंटिक बुक्स कौन सी होती है, ठीक है। अब इस बुक से जब आप क्वेश्चन लगाएंगे किस तरीके से एक दिन में आप कितने क्वेश्चन लगाएं कि आप बहुत अच्छे से अपनी तैयारी को मजबूत कर पाएँ। तो प्रैक्टिस सेट लगाने से पहले आपकी क्लियर होनी चाहिए थ्योरी। अब ये थ्योरी क्या है, तो कुछ बच्चों का कमेंट्स आता है कि क्या हमें टेंथ तक के सब्जेक्ट पढ़ने हैं हमारे, तो आपको बता दें आपको ये गलती नहीं करनी, आपको एलेवेंथ ट्वेल्थ की एनसीईआरटी भी पढ़नी है, क्योंकि आपने वर्ग एक चयन परीक्षा हुई थी उसमें देखा होगा कितने हाई लेवल की चीज़ें पूछी गई थी। तो syllabus तो वही रहेगा आपका, मतलब जो टॉपिक्स होते हैं आपके सब्जेक्ट के उनको जो जैसे आपने टेंथ तक के एनसीईआरटी की बुक्स को कंप्लीट कर लिया है तो एलेवेंथ और ट्वेल्थ में जो आपके syllabus में सब्जेक्ट में जो टॉपिक दिए गए हैं उनको वहाँ से भी चीज़ें देखनी है, ठीक है। तो आपको ये गलती नहीं करनी है क्योंकि मौका एक बार मिलता है, ठीक। तो ये तो हुई आपकी थ्योरी की बात कि आप पूरी एनसीईआरटी लगाइए। इसके अलावा जो अन्य ऑथेंटिक बुक्स हैं उनको भी आप लगा सकते हैं, उनसे भी थ्योरी क्लियर कर सकते हैं। पुरानी mptet की जो बुक्स आती हैं mp बोर्ड की, उनको भी आप यहाँ उनसे थ्योरी क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। जब थ्योरी क्लियर हो जाती है तो इसके बाद आपको प्रैक्टिस सेट की बारी आती है कि आप अधिक से अधिक किस बुक से क्वेश्चन लगा सकते हैं और वो कौन सी ऑथेंटिक बुक्स होती हैं। तो आपके पास कई बुक्स होंगी, ठीक है, उनसे भी आप लगा सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पर आपको देख न, मतलब एक स्क्रीनशॉट बताएंगे, उसमें आप देख पाएंगे कि जो यूथ कंपटीशन की बुक होती है, यहाँ आप देख सकते हैं ये दिया है, ये साइंस की बुक्स है। यहाँ पर हम साइंस की बुक्स मतलब ये हर सब्जेक्ट की आ जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए जनरल साइंस, यहाँ पर जब आप ये बुक परचेस करेंगे तो यहाँ आप देखिए इसमें सॉल्व्ड पेपर दिए गए हैं चैप्टर वाइज, ठीक है। और इसमें लगभग जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं उनकी संख्या आप देख पा रहे हैं चौदह हज़ार चार सौ दस क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं। तो आपको यहाँ पर ये भी बता दें, जैसे आप किसी भी सब्जेक्ट के क्वेश्चन लगाते हैं तो क्वेश्चन आपको ऐसे नहीं लगाना कि उसमें क्वेश्चन दिया है आपने पढ़ लिया आपको उसका आंसर आता है तो आप सही पर टिक किया आगे बढ़ गए, नहीं, आपको चीज़ें ढूंढनी है कि किस तरीके से उसके इर्द गिर्द जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उनमें आप क्या सोच सकते हैं, किस तरीके से अदर क्वेश्चन बन सकते हैं, ये भी आपको क्लियर करना है ताकि आप एक क्वेश्चन के माध्यम से कम से कम तीन से चार क्वेश्चन बना पाएँ और समझ पाएँ कि इससे क्या क्वेश्चन आ सकता है। ढूंढना है आपको मैटर, ठीक है। अब ये आप पर डिपेंड रहेगा कि आप किस तरीके से अधिक से अधिक चीज़ों को, ऐसा नहीं है कि ये जो चौदह हज़ार क्वेश्चन दिए हैं तो आप आ, मतलब इनको लगा लिया और बस हो गया आपका, आ, ये आपको नहीं करना है। आपको भले ही थोड़ा सा टाइम लगे लेकिन चीज़ों को समझते हुए आपको कवर करनी है, ठीक है, ताकि आपके माइंड में चीज़ें बनी रहें। ना ऐसा होता है, क्या होता बच्चे मतलब बोलते हैं ये बुक हमने पूरी कर ली, ये कर ली, और बाद में पता चलता है कि <clears throat> सब शून्य हो गया, ठीक है। तो ऐसा आपको नहीं करना। तो यहाँ पर ये मतलब जो साइंस है तो उसके आल सब्जेक्ट यहाँ पर हैं, जैसे chemistry है, फिजिक्स है। यदि आप चाहते हैं कि अलग अलग सब्जेक्ट्स की बुक आपको लेनी है, इसका जो है इसमें वो भी दिया गया है। देखिए आप यहाँ कॉन्टेंट कंटेंट दिया गया है कि क्या क्या, जैसे फिजिक्स के जो टॉपिक हैं आप यहाँ देख पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे वर्क पावर, मतलब जो आपकी ऊर्जा होती, द्रव्यमान होता है, तो यही तो हमारे टॉपिक होते हैं। यूनिट मेजरमेंट यानी मापन जो होता है, इसके अलावा अन्य जो आपके जो टॉपिक हैं यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। सारे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। हीट हीट दिया गया है, प्रेशर क्या होता है, डेंसिटी क्या होती, काइनेटिक थ्योरी क्या होती है, सारी चीज़ें इसमें देखने को मिल जाएंगी। इसके बाद आप देखेंगे यदि आप अलग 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 सब्जेक्ट की बुक्स परचेस करना चाहते हैं, जैसे यहाँ फिजिक्स की जो बुक दी गई है भौतिक विज्ञान की, तो इसके लगभग आप देखेंगे तो इसमें जो है सॉल्व्ड पेपर मिल जाएंगे और इसमें पाँच हज़ार पाँच सौ तिरपन क्वेश्चन दिए गए हैं। तो अलग अलग जैसे फिजिक्स chemistry हो गया आपका, बायोलॉजी हो गया, तो अलग अलग भी आप इनकी बुक्स को खरीद सकते हैं, इनकी विषय सूची देख सकते हैं कि क्या क्या दिया गया है, और बहुत अच्छे तरीके से इस बुक में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जैसे आपका इकाई और बीमा, तो आपके ये भौतिकी का एक जो मेजरमेंट टॉपिक होता है उसकी चीज़ें यहाँ पर दी गई, सदिश और अदिश राशियाँ। तो जैसे हम कोई एक बुक लेते हैं, जैसे mp tet के नाम से mp tet varg 2 ले लिया, तो आपको ये भी लेना चाहिए क्योंकि उससे आप जो है आपके syllabus को मैच कर सकते हैं और फिर वहाँ से आप देख करके और सारी चीज़ें ढूंढ सकते हैं कि हमें पढ़ना क्या-क्या है। क्योंकि जब हम syllabus को ही नहीं टच करते या फिर हमारे पास एक ऑथेंटिक बुक नहीं होती है कि हम syllabus को देख पाएँ, तो फिर कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं जो छूट भी जाते हैं, तो हमें छोड़ना कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कितने अच्छे तरीके से इसमें दिया गया है। इसी तरीके से आप देखेंगे भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान अलग अलग आ सकती हैं। तो लगभग इनमें पाँच पाँच हज़ार क्वेश्चन दिए गए हैं हर सब्जेक्ट की। यदि आप ये क्वेश्चन लगा लेते हैं और पूरी समझ के आधार पर लगाते हैं तो यकीनन आपके यहाँ पंद्रह हज़ार क्वेश्चन क्लियर होंगे, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा जो है आ, आ, आपके मतलब जो स्कोर होगा उसमें इनका रोल रहेगा। क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे हैं, जैसे आपने पाँच हज़ार क्वेश्चन chemistry के लगाए और समझ कर के लगाए, तो एक क्वेश्चन से जैसे आपके तीन क्वेश्चन क्लियर होते तो आप समझिए कितने क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे, ठीक है। तो आपको क्यों, क्या और कैसे, जैसे बच्चों की प्रवृत्ति होती है ना कि कोई भी चीज़ हम उनको बताते हैं तो उनका हमेशा क्वेश्चन रहता है कि ऐसा क्यों है, ये क्या है, क्यों हुआ। तो इस तरीके से आपको भी पढ़ना है कि ये कैसे हो गया, ये क्या है, इसके आगे क्या हो सकता है, ठीक है। तो आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको बता दें आपको एक दिन में कितने क्वेश्चन यहाँ लगाने होंगे, क्योंकि अभी तक कुछ ऐसे आपके अभ्यर्थी हैं जिनकी पूरी एनसीईआरटी कवर हो चुकी होगी, क्योंकि उन्होंने अपनी कंटिन्यूटी पात्रता परीक्षा के बाद से ही बनाए रखी है। और यदि थोड़ा बहुत रह भी गया होगा उनका तो वो अभी तक तो मतलब पूरी जी जान से लगे हुए हैं, ठीक है। तो आपको भी अभी से, अभी भी यदि आपने तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो अभी भी आपके पास में चार से पाँच महीने का टाइम है, आप बहुत अच्छी तैयारी यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अब बता दें कि ये क्वेश्चंस लगाने किस तरीके से हैं, एक दिन में आप कितने क्वेश्चन लगाएंगे। तो आपको जो मतलब अच्छे लेवल का विद्यार्थी है, मतलब जिन्होंने अच्छा स्कोर किया था पात्रता परीक्षा में और जो बहुत लगन और मेहनत के साथ में तैयारी कर रहा है, तो वो यहाँ पर सौ क्वेश्चन एक दिन में लगाएगा। कितने? सौ क्वेश्चन। अब आप कहेंगे ये तो बहुत ज़्यादा होते हैं, तो यदि आप सौ क्वेश्चन नहीं लगा सकते तो आप पचास क्वेश्चन लगाइए डेली, ठीक है। कितने? पचास क्वेश्चन। जैसे सौ की बात कर रहे थे, यदि आप एक दिन में सौ क्वेश्चन लगाते हैं, ठीक है, तो आपके एक महीने में कितने क्वेश्चन कवर हो जाएंगे? यहाँ पर तीन हज़ार क्वेश्चन कवर हो गए, ठीक। इसके बाद आपके जो है यहाँ पर चार या पाँच महीने, पाँच महीने हम मानेंगे कि अभी आपके पास में पाँच महीने का टाइम है, तो पाँच महीने में आप कितने क्वेश्चन लगा लेंगे? तो पाँच तिरी पंद्रह, लगभग पंद्रह हज़ार क्वेश्चन आप यहाँ लगा चुके होंगे। तो आप सोचिए कि आप इतने ज़्यादा यदि क्वेश्चन कर लेते हैं, और इसके अलावा भी आपको ऐसा नहीं है कि केवल इसी बुक से आपको सारे क्वेश्चन, तो ये तो बात हुई मतलब सौ क्वेश्चंस की आपके एक दिन के लिए। इसके अलावा भी आपको चीज़ें कवर करनी हैं, जो टॉपिक आपने कवर कर लिए उनको रिवाइज़ करना है। इसके अलावा आपके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं उनको बिल्कुल भी नहीं भूलना, क्योंकि वहाँ से आपको आइडिया लगता है कि क्वेश्चंस बनते किस प्रकार से हैं, क्या लेवल रहता है, ठीक है। तो जैसे वर्ग दो जो पिछले मतलब पेपर हैं तो उनमें तो थोड़ा सा लेवल मतलब वहाँ पर सारे सब्जेक्ट पूछे जाते थे, पहले चयन परीक्षा नहीं होती थी, लेकिन इस बार चीज़ें थोड़ी सी हाई लेवल की पूछी जाएंगी, क्योंकि यहाँ केवल आपका मेन सब्जेक्ट आएगा, ठीक है। तो उनको तो लगाना ही है। जैसे दो हज़ार आपको अठारह वाले भी लगाने हैं और अभी पात्रता परीक्षा के जितने भी आपके पेपर हैं वो लगाने हैं। केवल mp tet के ही नहीं, अदर स्टेट के जो आपके syllabus सॉरी जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर होते हैं, जैसे आपका यूपी टेट हो गया, एस टेट हो गया, इनके भी आपको क्वेश्चंस लगाने हैं अपने सब्जेक्ट के। इससे क्या होता है, आपको एक तो आइडिया लग जाता है कि क्वेश्चंस का लेवल क्या रहता है और आप यहाँ पर समझ भी विकसित कर सकते हो और आपका रिवीजन भी हो जाता है। तो हम कोशिश करेंगे आपको जो आपके साइंस सब्जेक्ट है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर करवा पाएँ और आपका जो थ्योरी वाला पोर्शन है वो भी कवर करवाएं। तो ये केवल आपके सोशल साइंस, साइंस या हिंदी के लिए ही नहीं, हर सब्जेक्ट के लिए ये बुक्स आती हैं।
तो आप इस तरीके से यदि तैयारी करते हैं और अपना अधिक से अधिक समय केवल आप स्टडी के लिए दीजिए, ठीक है। अन्य चीज़ें तो बाद में भी हो जाएंगी, लेकिन यदि एक बार ये समय चला जाता है तो फिर आप सोचिए कितने कितने वर्षों के बाद वैकेंसीज आती हैं। तो यदि आप पूरी मतलब निष्ठा के साथ में पूरी तैयारी यदि अच्छे से करते हैं तो यकीनन भले ही पोस्ट कम है, आपको ज़रूर एक पोस्ट मिलेगी, ठीक है। तो मिलते हैं अगले सेशन में। यदि आपको चीज़ें पसंद आती हैं तो वीडियोस को शेयर ज़रूर किया कीजिए और यदि आपका कोई डाउट बनता है तो आप कमेंट्स में ज़रूर पूछिए, उसका आंसर हम देने का पूरा प्रयास करेंगे, ठीक है। Thank you.